गाइस तो इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ मैं AIRBUS C-295। ये एक तरीके का एरोप्लेन है, बस ये छोटा है, आगे बताऊंगा मैं। एक तरीके का एयरफोर्स का एक कैटेगरी में आता है, ये नेवी या फिर आर्मी कैटेगरी में आता है, ये एयरफोर्स की कैटेगरी में आता है, ठीक है। अब इसको समझते हैं, इसकी कैपेसिटी कितनी पर्सन्स की। टोटल ये 71 आर्मी सोल्जर्स ले जा सकता है ये AIRBUS C-295। This is with ramp, ये रैंप है इसीलिए इसमें एयर ड्रॉप करवाना बहुत ज़्यादा इजी होता है। मतलब ये कम हाइट पे उड़ता है कि ये टर्बो प्रॉप है, आगे बताऊंगा मैं आपको टर्बो प्रॉप। तो इसमें रैंप है इसीलिए इसमें एक चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। मान लो कोई फटाफट आपको सोल्जर्स को एयरपोर्ट पर ड्रॉप करवाना है, मान लो आप आए और आपको मतलब ऐसे लैंड करना है, आपको बहुत सी बार ऐसा होता है आपको आके जो सोल्जर्स है उनको ऐसे गिरा के वापस उड़ जाना है बिना रोके, तो उस चीज़ में रैंप की बहुत ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि अगर रैंप नहीं होगा तो वो आसान मतलब संभावना होती है कि उस पर टायर से आके वो घायल हो जाए, मर जाए। इसीलिए रैंप लगाया जाता है, जो एक तरीके का एक मतलब सिंपल रैंप ही होता है वो, तो उसमें से एयर ड्रॉप करवा सकते हैं। अभी एयर ड्रॉप क्या होता है, मान लो किधर आपको ऊपर से सोल्जर्स को पैराशूट से नीचे गिराना है, तो ये कम ऊंचाई पे उड़ता है, इसीलिए एक्यूरेट जगह पे जो एयर ड्रॉप करवाने का ज़्यादा संभावना होती है, इसीलिए इसको टर्बो प्रॉप बनाया गया है। टर्बो प्रॉप उसको कहते हैं जिसमें ऐसे टर्बो जेट इंजन नहीं होता है। टर्बो जेट इंजन आपने देखा होगा सिंपल एरोप्लेन्स में होते हैं, जो नेवी वेवी या फिर एयरफोर्स के नहीं होते हैं, वो कमर्शियल जिसमें आप, आप बैठते हो पैसेंजर्स, उनमें ऐसे टर्बो जेट इंजन लगते हैं। लेकिन इनके अंदर एक बाहर एक ऐसा फ़ैन लगा रहता है, वो उसको ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए होती है, क्योंकि सारे टर्बो जेट और ये जो होता है ये टर्बो प्रॉप, इन दोनों को ही ऑक्सीजन चाहिए होती है। तो टर्बो जेट को ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए होती है, इसको तो उससे भी ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए होती है, इसलिए ये कम हाइट पर उड़ता है, ठीक है। ये हेल्प कर देता है एयर ड्रॉप में, क्योंकि रैंप है, रैंप की वजह से इसकी लैंडिंग स्पेस, ये सबसे इसकी बेस्ट चीज़ है कि इसमें लैंडिंग स्पेस बस 700 मीटर है। 700 मीटर में लैंड कर जाता है। लेकिन जो भारी भरकम जो कमर्शियल एरोप्लेन्स होते हैं उनको, उनको लैंड करने के लिए 1 किलोमीटर 2 किलोमीटर लंबा एरिया होता है, लेकिन इसमें बस 700 मीटर है, वो भी 700 मीटर ऐसा नहीं एकदम प्लेन रनवे के जैसा, ये ऊबड़ खाबड़ जगह में भी उतर सकता है, ऐसा इसकी डिज़ाइन बनाई गई है। उसके टायर्स भी वैसे ही हैं कि ये ऊबड़ खाबड़ जगह पे उतर सकता है, बस वो ज़मीन 700 मीटर्स की होनी चाहिए, ठीक है। This is without रनवे, वो मैं वही जब मैं आपको समझा रहा था, इसमें कोई भी रनवे की ज़रूरत नहीं है, ये कहीं पर भी उतर सकता है। ये सबसे बेस्ट बात है इसकी। देखो, जो इंडियन गवर्नमेंट है उसने ट्वेंटी थ्री ऐसे लोकेशन चूज़ करी नेशनल हाईवेज पे। अब मैं आपको इधर बताता हूँ। देखो, ये लोकेशन चूज़ करी, ऐसी ट्वेंटी थ्री लोकेशन है। ये आपका नेशनल हाईवे, बस उनके साइड में उन्होंने ऐसे ये दो बाईपास लगाया है। अब मान लो इन दो जहाँ पर ट्वेंटी थ्री लोकेशन से, ये ऐसी लोकेशन से जहाँ पर ज़रूरत पड़ सकती है ऐसे, क्योंकि इनको मतलब जो सेवन हंड्रेड मीटर का ही ऐसा एक बाईपास बनाया गया है। तो मान लो अब इधर AIRBUS C-295 को लैंड करना है, तो इधर सबसे पहले एक एटीसी होता है, सिंपल सा छोटा सा एक हाउस होता है, उसी के अंदर इधर दोनों में ये ब्लॉक कर देते हैं। ऐसे जो होता है ना, आपने देखा होगा पुलिस का एक बैनर होता है, वो उधर लगा देते हैं कि अब आप यहाँ से नहीं जा सकते हो। तो फिर जो पब्लिक है वो किधर से जाएगी, जो इधर से आ रही है वो जब मैंने आपको बताया ये लास्ट उतारेगा वो यहाँ से ऐसे बाईपास कर जाएगी, और जो उधर से आ रही थी वो यहाँ से करके बाईपास चली जाएगी। अब मान लो ये लैंड हो गया, अब फिर मान लो कोई कार इधर से जा रही है, अब वो इसका यूज़ नहीं करेगी, जैसे एक बीच में कट दे रखा है दोनों में, वो डायरेक्ट यहाँ से नॉर्मल नेशनल हाईवे में चली जाएगी, फिर ये ब्लॉकेज हटा देगा। ये सारा का सारा बाईपास वाईपास का काम एटीसी का होता है, एक छोटे से हाउस का होता है, ठीक है। This is low speed and height, मतलब ये क्यों लो स्पीड है, क्योंकि टर्बो प्रॉप है, आपको मैंने आपको बताया था। तो ये लो इसकी स्पीड होती है क्योंकि ये टर्बो प्रॉप होता है, टर्बो प्रॉप ज़्यादा तेज स्पीड में नहीं भाग पाता है, इसीलिए ये रडार में भी कम आता है क्योंकि इसकी हाइट भी कम होती है, ठीक है। This is protected with radar, मतलब ये कम हाइट पे, कम हाइट पे उड़ता है ये, इसीलिए रडार मतलब ऐसे, ऐसे आपने रडार लगा रखा है तो ये ऐसे फ्रिक्वेंसी छोड़ेगा, लेकिन ना कम हाइट पे जाने की वजह से ये बच जाते हैं, प्रोटेक्टेड है ये रडार से। This is imagine as turbine prop, मतलब मैंने आपको बताया था इसमें टरबाइन प्रॉप है, मैंने और अच्छे से बता देता हूँ मैं आपको। मतलब बाहर एक तरीके का फैन लगा रहता है जो टर्बो, उसको टर्बो प्रॉप कहते हैं। आपने अगर नॉर्मल प्लेन्स देखा हो, कमर्शियल एरोप्लेन्स, मैं कमर्शियल एरोप्लेन्स की बात कर रहा हूँ, उनमें टर्बो जेट इंजन लगा रहता है। उस तरीके का जेट इंजन होता है जिसको ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, वो ज़्यादा हाइट में नहीं उड़ पाते हैं, और ये भी ज़्यादा हाइट में नहीं उड़ पाते हैं, लेकिन टर्बो प्रॉप होता है, आगे एक ऐसा पंखा रहता है तो उसमें ज़्यादा एयर की ज़रूरत पड़ती है, ये बल्कि जो टर्बो जेट इंजन है उससे ज़्यादा एयर टर्बो प्रॉप को ज़रूरत पड़ती है। Its movable waist is very low, मतलब इसकी जो मूवेबल जो कैपेसिटी है वो ज़्यादा वेरी लो है, ठीक है। इसका लोड कितना खींच सकता है ये, तो सिक्स से आठ टन इसका लोड खींच सकता है, कोई मतलब सिक्स से एट टन ये उड़ा सकता है, कैपेसिटी है इसकी। ये कहाँ से कितनी रेंज है इसकी, one one thousand five hundred से four hundred five thousand kilometre with one refuelling.
मतलब ये पूरे इंडिया को अगर ये तमिलनाडु से चलेगा तो वो जम्मू कश्मीर क्रॉस कर जाएगा, बस पूरे इंडिया क्रॉस कर जाएगा ये। क्यों? क्योंकि बस इसमें एक एयर रिफ्यूलिंग की ज़रूरत है, क्योंकि टर्बो प्रॉप है, टर्बो प्रॉप ज़्यादा इसकी रेंज ऐसी बनाई गई है कि ये पूरे इंडिया क्रॉस कर पाए। मान लो, अब मैं आपको आगे बताऊंगा आपको, ठीक है। तो ये वन रे रिफ्यूलिंग है, इसमें बस एक रिफ्यूलिंग में ये पूरे इंडिया को आर पार कर जाएगा, ठीक है। Ministry of Defence plan that fit AWACS on the Airbus C two nine five. मतलब जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है इंडिया की, उन्होंने प्लान करा है कि इसके ऊपर अवॉक्स रडार बनाया जाएगा, इसके ऊपर अवॉक्स रडार फिट कर दिया जाएगा। एक तरीके के रडार होता है, इसकी फुल फॉर्म होती है, इसकी फुल फॉर्म होती है airborne warning and control system. एक तरीके एयरवॉक्स रडार होता है, 360 डिग्री में ये वेव्स छोड़ते रहता है, इसे कोई भी रेंज नहीं होती है, जहाँ तक इसकी वेव जाएगी वहाँ तक इसकी रेंज चलती जाती है। तो अगर इसके अंदर इसका एक अवॉक्स वर्जन भी आता है जो कि पूरे के पूरे जहाँ पर इसकी सीट्स है वहाँ पर सीट्स को हटा के कंट्रोल रूम बना देते हैं अंदर और उसके ऊपर अवॉक्स फिट कर देते हैं। तो जहाँ पर हमारी अंदर रहेगा जो रडार है सिंपल, और जो ये अवॉक्स रडार है Airbus C two nine five take off करेगा और जो बॉर्डर के पास के एरिया है उसमें घूमते रहेगा। क्यों घूमता रहेगा? क्योंकि इंडियन की जो इंडिया का जो एरिया है उसमें घूमता रहेगा। तो कुछ भले से चाइना के एरिया में घूमे या पाकिस्तान के, वो कह नहीं सकते क्योंकि इंडिया के एरिया में घूमेगा, ठीक है। अब इसके वर्जन्स को समझते हैं कैसे कैसे वर्जन्स में आता है। पहला होता है mid air refuelling tanker version, मतलब इसमें एक टैंकर वर्जन भी आता है जो जिधर आपकी जो एक अवॉक्स वर्जन आता है जिसमें अंडर कंट्रोल रूम बन जाता है। एक आता है mid air refuelling tanker version, एक तरीके से टैंकर वर्जन आता है, अंदर एक टैंकर बना देते हैं जिसके अंदर एक इंसान होता है, उसके बाहर सॉरी एक इंसान होता है, तो अंदर फ्यूल भरा रहता है जो इन Airbus C two nine five या किसी भी एरोप्लेन में लगता है। तो उधर मिड एयर रिफ्यूलिंग जनरली वो होता है, मान लो कोई कुछ भी कोई फाइटर जहाज उड़ा, अब उसका पेट्रोल ख़त्म हो गया, वापस आएगा तो वापस लैंड करेगा, फिर भरेगा, फिर टेक ऑफ करेगा, तो उसमें बहुत टाइम जाता है। इससे बढ़िया तो कोई भी फाइटर जहाज़ है वो आएगा, इधर Airbus C two nine five का टैंकर वर्जन खड़ा रहेगा, mid air mid air refuelling वाला। वो कहेगा, वो ये पाइप होती है एक, तो वो पाइप जो मिग ट्वेंटी नाइन की कोई सा भी फाइटर प्लेन है उसके एक आगे एक नॉब होता है, उसको खोल देगा मिग ट्वेंटी नाइन के किसी का भी जो वो होता है पायलट, और फिर इसमें जो पाइप लगेगी और वो उसको रिफ्यूलिंग कर देगी। इसका एक टैंकर वर्जन आता है, एक फायर फाइटिंग टैंकर वर्जन आता है। देखो जब जंगलों में आग लग जाती है बड़ी, आपने देखा होगा 2019 में ऑस्ट्रेलिया के जंगल में आग लग गई थी, तो उसको ऐसे जो टर्बो प्रॉप होते हैं उनसे बुझाया जाता है। तो उसका एक फायर फाइटिंग टैंकर वर्जन भी आता है।
अब देखो, जो इस आप वाटर से कौन करे, इतना बड़ा जंगल में वाटर की भी वेस्ट बहुत ज़्यादा होता है। इसलिए अब केमिकल्स आते हैं, जो केमिकल्स जैसे ही उस पर जाता है, वैसे ही वो बुझा देते हैं आग को। एक कब केमिकल आता है। थर्ड होता है मूव वर्जन मूवेबल वर्जन होता है किसका, जो कहीं पर भी जा सकता है। इसकी रेंज को वो ऐसे करते हैं कि बढ़ा देते हैं उसकी रेंज को, ठीक है? फिफ्थ होता है टैक्टिकल बॉम्बिंग मतलब और कारपेट बॉम्बिंग मतलब होता है जैसे इसके अंदर आपने जहाँ टैंकर लगाया था, जहाँ आपने बाकी चीज़ें करी थी फायर फाइटिंग केमिकल लगाया था, उधर क्या करना है, आपको बम्स फिट कर देना है। ऐसे इसकी जहाँ से आप केमिकल गिरा रहे थे और मिड एयर रिफिलिंग कर रहे थे, वहीं से आपको उसके नीचे एक ऐसा चीज़ बना देनी ताकि जो मिड के AIRBUS C-295 का जो कैप्टन है, वो जैसे एक बटन दबाए तो जो नीचे का जो पार्ट है एयरबस सी टू नाइन का खुल जाए। तो जैसे खुलेगा उसके अंदर आपको बम फिट करना है बस तो वो बम गिर जाएँगे। तो इसी को टैक्टिकल बॉम्बिंग कहते हैं, कारपेट बॉम्बिंग, मतलब कारपेट की तरह बॉम्बिंग कर देगा ये AIRBUS C-295। एकदम मल्टीटास्किंग एरोप्लेन है ये। टैक्टिकल बॉम्बिंग को एक टैक्टिकल बॉम्बिंग होती है, एक स्ट्रेटेजिकल बॉम्बिंग होती है। टैक्टिकल बॉम्बिंग उसको कहते हैं जो छोटी जगह पे, मतलब आपको ये दो तीन किलोमीटर तक ये ऐसे बॉम्बिंग कर सकता है। और जो स्ट्रेटेजिक बॉम्बिंग होती है, मतलब वो एकदम लंबे एरिया में बॉम्बिंग कर सकता है। इसका एक गनशिप वर्जन भी आता है, मतलब जहाँ पे पायलट होता है इसके जस्ट पीछे जो पूरा बॉडी होती है उसमें उसमें आप तोप या मतलब गन्स, जो गन्स फिट कर दो तो अंदर जो इंसान बैठे रहेंगे और इंसान फायर करते रहेंगे। तो ये दो किलोमीटर अगर मान लो ये ऊंचा है तो और अगर नीचे से कोई है तो सबसे पहले अगर वो मारेगा तो उसको ग्रेविटी का सामना कर, करना पड़ेगा। जब तक तो ये मार ही देगा, क्योंकि ग्रेविटी नीचे खींचती है ना, तो जो इसकी गनशिप है वो एकदम धड़ाम से नीचे जाएगी और उसके जहाँ भी इसको आपने लॉक करा है वहाँ पर फायर करके आ जाएगी। अभी इसका क्या हेल्पफुल है इसके चीज़ है, ये रेस्क्यू मिशन में काम आ जाएगा। क्यों? क्योंकि ये विदाउट रनवे मतलब कहीं पर भी उतर सकता है। क्योंकि रेस्क्यू मिशन में जहाँ भी आपदा होती है वो वहाँ पर फ्लड, जहाँ भी जहाँ भी फ्लड आती है, बिहार आसाम ऐसी जगहों पर फ्लड आ जाती है कि बहुत सारी नदियाँ निकलती है, इसलिए फ्लड एरियाज़ में भी ये उतर सकता है। ये ट्रांसपोर्ट की ट्रांसपोर्ट का एक तरीके से AIRBUS C-295 है, एक ट्रांसपोर्ट एरोप्लेन है, इसे ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प काम आएगा ये। ये फायर फाइटिंग जो मैंने आपको बताया था इसका फायर फाइटिंग वर्जन में काम आएगा। मिड एयर रिफ्यूलिंग वाला जो मैंने आपको बताया था, मिड एयर रिफ्यूलिंग कर सकता है ये। इसका एक नेवी वर्जन ये मैंने नहीं आपको बताया था, मतलब इसका एक नेवल वर्जन भी आता है जिसके अंदर टॉर्पीडोज लगे रहते हैं, टॉर्पीडोज सबमरीन्स के अंदर भी लगे रहते हैं, लेकिन वो अंदर वाटर करता है। लेकिन जो इंडिया का जैसे पी एट आई विमान है, वैसे अभी उसकी अब दो दो इंडिया के पास होंगे, एक तो पी एट आई विमान और एक AIRBUS C-295।
इसका ये टॉर्पीडोज इसके अंदर फिट कर दो। टॉर्पीडोज वाटर के अंदर काम करते हैं। टॉर्पीडोज वाटर मिसाइल्स को भी कहते हैं तो वो अंदर जाएगा और सबमरीन को हिट कर देगा। इसका भी जो मैंने आपको बताया था गनशिप और इसका एक टैक्टिकल बॉम्बिंग कारपेट बॉम्बिंग जो मैंने आपको बताया था। अब इंडिया ने 56 जहाज़ खरीदे हैं, जिसमें से 16 तो स्पेन की फैक्ट्री बनाएगी एयरबस। मैं पहले बता रहा हूँ, जो 56 अभी इंडिया ने खरीदे ये, इसमें से 16 तो रेडीमेड आएँगे स्पेन की फैक्ट्री जहाँ पर एयरबस है। एयरबस की जो स्पेन में फैक्ट्री है, वहाँ से 16 बन के आएँगे। और बाकी के जो जो 40 बचे, वो इंडिया की टाटा कंपनी बनाएगी। अब देखो, जो 56 की जो प्राइस आ रही है, वो 20,000 करोड़ आ रही है। टाटा इसको 10 डेज़ में सीख, टेन टेन ईयर्स में सीख लेगी। तो फिर इंडिया एयरबस से नहीं खरीदेगा। जैसे इन्होंने सीख लिया टाटा वालों ने, वैसे ही जो इंडिया गवर्नमेंट है वो 150 का ऑर्डर देगी। अब आप सोचोगे तो बहुत महँगा पड़ेगा, कुछ महँगा नहीं पड़ने वाला है। ये 150 पता कितने के पड़ेंगे? बस और बस 40,000 करोड़ के। क्योंकि जो टाटा है वो एकदम बजट के अंदर काम करती है, लेकिन जो एयरबस है बहुत महँगे में काम करेगी। तो इंडिया अब छोटे छोटे देशों को भी कर सकते हैं, जैसे फिलीपींस, विनामिंत और म्यांमार, इन ऐसे जो छोटे छोटे जो जहाज़ है उनमें इतना बजट नहीं होता है, लेकिन जो इंडिया की टाटा कंपनी है वो दे सकती है। अब इंडिया के जो इंडिया की जो वो है एयरफोर्स, उसका रीढ़ समझते हैं। रीढ़ उसको कहते हैं, मतलब उसकी मेन चीज़ है। तो अभी इंडिया के अंदर जो फाइटर प्लेन है, एकदम फाइटर प्लेन वो है राफेल का नेवल, राफेल का एयरफोर्स वर्जन इंडिया की अभी फाइटर प्लेन में चल रहा है। और अभी ट्रांसपोर्ट में जगह ले लेगा हमारा AIRBUS C-295, क्योंकि अभी जो भी मैंने आपको बताया एकदम मल्टीटास्किंग कर सकता है। ये एक जो AIRBUS C-295 है एकदम मल्टीटास्किंग कर सकता है। अब इसमें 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 इंडिया की एक प्रोडक्शन लाइन बनने वाली है। जो टाटा कंपनी सीखती है सबसे पहले एक इसका विंग प्रोडक्शन लाइन होती है जिसमें इसके विंग्स बनाए जाते हैं। फिर एक जो इसका टर्बो प्रॉप है उसकी प्रोडक्शन लाइन होती है जिसमें बनाए जाते हैं। फिर उनको असेंबली लाइन में लाया जाता है और असेंबली लाइन में आप समझ चुके होंगे, असेंबल कर दिया जाता है उसकी बॉडी पे। फिर इसकी प्रोडक्शन लाइन बनती है जो बना जब एकदम रेडी होती है। तो इंडिया के अंदर एक बहुत बड़ी प्रोडक्शन लाइन बनने जा रही है AIRBUS C-295 की। तो इस तरीके से आपको AIRBUS C-295 समझ में आ चुका है। मिलता अगली वीडियो में, बाय बाय।